इतनी देर कहाँ हुई? केशव को ऑफिस से आते ही नेहा ने रूखे लहजे में सीधे प्रश्न दागा। बताता हूँ, पहले सांस तो लेने दो, पानी पिलाओगी जरा? थका हुआ केशव संयत लहजे में बोला। सोफे पर बैठकर दम लिया ही था कि नेहा चौकीदार की तरह बोली, कहाँ हुई इतनी देर? अब केशव को भी झुंझलाहट आ गई। पानी मांगा था तुमसे, प्यास लगी है, कहीं भागे थोड़े ही जा रहा हूँ, पानी पिला दो फिर बताता हूँ। नेहा झटके से उठी और पानी लाकर गिलास टेबल पर पटक दिया। केशव को गुस्सा तो बहुत आई पर उसने खुद को संभाल लिया। वो कोई झगड़ा मोल लेकर अपने मन की शांति भंग नहीं करना चाहता था, इसलिए उसने फाइल की ढूंढाई का पूरा किस्सा ज्यों का त्यों सुना दिया। नेहा उठी, केशव के सहकर्मी सुरेश को फोन लगाया और बिना किसी भूमिका से पूछा, केशव ऑफिस से कितने बजे निकले थे? सही उत्तर पाकर उसके चेहरे पर तो शांति आ गई पर केशव भड़क उठा, हद हो गई है नेहा, तुम्हारी शक करने की आदत मैं चुपचाप सहन कर लेता हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मेरी कोई इज्जत नहीं है। इस तरह मेरे जवाब को क्रॉस क्रॉस चेक करने के लिए तुम ऑफिस में पूछताछ करोगी तो क्या सोचेंगे लोग? लोग क्या सोचते हैं इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं बस इतना जानती हूँ कि अपने प्यार को बांध कर रखना मेरी जिम्मेदारी है और मुझे ये निभानी आ गई है। कहती हुई वो किचन की ओर गई। तुम्हें न पड़ता हो पर मुझे तो पड़ता है। मैं तंग आ चुका हूँ ऐसे प्यार से। प्यार नाम का शब्द बेमानी होता जा रहा है मेरे लिए। केशव के ये भाव शब्दों में ढल न सके, मन में घुटकर रह गए। डाइनिंग टेबल पर केशव के पसंद के खाने से सजी थी। नेहा बड़े उत्साह और प्रेम से खाना खिला रही थी पर केशव का मूड खराब हो चुका था। आखिर वो अपनी कुर्सी से उठकर आई और बड़े प्यार से केशव के गाल पर चुम्बन देते हुए बोली, I am sorry, माफ कर दो मुझे और मूड ठीक कर लो। देखो मैंने तुम्हारी मनपसंद डिश बड़ी मेहनत से बनाई है। खुश मन से टेस्ट करके तो देखो। केशव ने खाना मुंह में डाला तो पाया टेस्ट वास्तव में गजब का था। उसका मूड कुछ ठीक हो गया। रात में नेहा बेडरूम में आई तो हमेशा की तरह खूबसूरत श्रृंगार करके ग्लैमरस नाइटी में ढेर सारा प्यार उड़ेलने के बाद वो सो गई। आज पर केशव की आंखों में नींद नहीं थी। नेहा का व्यवहार अब असहनीय होता जा रहा था उसके लिए। उसकी तमाम अच्छाइयों और प्यार जताने के कई तरीकों के बावजूद उसकी पति को बांधकर रखने के लिए की गई बचकानी हरकतें अब केशव के बर्दाश्त से बाहर होती जा रही थी। वो मन ही मन विरक्त होता जा रहा था। उसने एक नज़र बगल में सोती नेहा के मासूम चेहरे पर डाली। वही लंबी घनी काली रेशमी जुल्फे जिन्हें वो फिल्मी गानों और कविताओं के सच होने का सबूत बताया करता था। वही गोरे रंग पर दो बड़ी काली आंखें और उन पर घनी कजरारी पलकों का पहरा। चेहरे पर वही मासूमियत और वही दिल को मदहोश कर देने वाली सुडौल नाजुक देह। पर आज ये रूप केशव को मुग्ध नहीं करता था। उसे नेहा का ये रूप पराया लगने लगा था। ये उसकी नेहा नहीं थी। वो सहज, सरल, अपनेपन से भरी, शांत, संवेदनशील छुई मुई सी नेहा कहाँ गई? कहाँ गई वो नेहा जिसकी जिसका वो दीवाना था? क्या उसे उसकी वो नेहा कभी वापस नहीं मिलेगी? केशव का मन आज इतना अशांत था कि नींद आना तो दूर वो पलकें भी बंद नहीं कर पा रहा था। वो उठकर ड्राइंग रूम में।
आकर टहलने लगा। अतीत उसके मन में हिलोरे ले रहा था। कब देखा था उसने पहली बार नेहा को? रेखा बुआ की बेटी की शादी में। पहली नज़र में ही दिल में उतर जाने वाला सलोना रूप। शादी को दो दिन थे। वो बुआ के साथ कुछ सामान लाने घर के बाहर निकला। तभी ऑटो रुका। नेहा और उसकी माँ ऑटो से उतरी तो वो नेहा को एकटक देखता ही रह गया। लगा था जैसे फिल्मों की तरह स्लो मोशन में चलती हुई वो कदम दर कदम उसके दिल में दिल के तालाब में उतरती जा रही है। रूप का वो आकर्षण भले ही क्षणिक रहा, लेकिन अगले पाँच दिनों में उसके मन में मुलाकात हुई तो मन का बंधन ऐसे बंधा कि नेहा कितनी सुंदर है, नेहा कितनी समझदार है, नेहा कितनी सहनशील है। सबकी जुबान पर उसकी तारीफ थी। सबकी जुबान पर एक ही नाम था। अठारह साल की नेहा थी और उन्नीस साल का केशव। कच्ची उम्र की पक्की दोस्ती ऐसी बंधी केशव को अपना जीवन किसी फिल्म की कहानी लगने लगा। पर छोटे शहर का माहौल और नेहा जैसी सीधी आज्ञाकारी लड़की उसकी हीरोइन थी। मिलने का एक ही जरिया था नेहा का घर, जहां वो किसी न किसी बहाने हफ्ते में एक दो बार पहुंच ही जाता था। बड़ों की उपस्थिति में मिलना होता तो कभी दिल की बात कहने का तो सवाल ही नहीं उठा। नेहा की मां की अनुभवी निगाहें सब समझती थी, इसलिए न उसे घर आने से रोकती और न ही आगे बढ़ने का अवसर देती। पर नियति ने कुछ और सोच रखा था। वो कुछ बनता इससे पहले नेहा के लिए एक अच्छे घर से रिश्ता आ गया। एक बेरोजगार के दिल का कोई मोल नहीं होता, ये केशव जानता था। फिर दोनों के प्रेम ने शब्दों का जामा भी तो नहीं पहना था कभी, तो कौन करता और क्या कहता। नेहा ब्याह कर चली गई और केशव की प्यारी सी love story बनने के बजाय दर्द भरी कहानी बनकर रह गई। नेहा के बारे में सुनने को कान उत्सुक रहते। शुरू में तो सब अच्छा ही सुना, फिर पता चला उसके पति ने उसे तलाक उसे पति से उसे तलाक मिल गया। फिर केशव उसके घर गया। गुमसुम उदास खोई खोई नेहा फूट फूट कर रो पड़ी। केशव उसे देखता रहा, देखता कि ही रहा। केशव की अच्छी नौकरी लग गई थी। आजकल माँ का एक ही शौक रह गया था, केशव को कोई लड़की पसंद करवा देना। एक दिन केशव ने माँ की सेलेक्ट की गई फोटो में सबसे ऊपर नेहा की फोटो रख दी। माँ तो माँ को तो नेहा हमेशा से पसंद थी, उसकी सहानुभूति भी उसके साथ थी। सब लोग खुश हो गए, पर केशव सबसे ज़्यादा खुश इसलिए था कि अब वो अपनी नेहा को जीवन की हर खुशी देगा। पर शादी के बाद उसने नेहा का एक नया ही रूप देखा, उसका असुरक्षा से भरा शक्की रूप। वो नेहा जिसे शादी से पहले इतने सालों में कभी किसी से ऊंची आवाज़ में बात तक करते नहीं सुना था, अब वो अक्सर इतनी हिंसक हो जाती कि पति की जासूसी की बचकानी हरकतें तक करने लगती। दूसरे दिन ऑफिस में केशव का मूड उखड़ा था, नींद जो पूरी नहीं हुई थी। तभी सुरेश आए। आपसे एक बात कहूँ? सुरेश जी बड़ी शालीनता से बोले। उनकी बातों में केशव को सार नजर आया। Thank you Keshav.
के गले में बाहें डालकर बा, बाहें डालते हुए नेहा मुस्कुराई। ये जगह सच में बहुत खूबसूरत है, पर आपको अचानक यहाँ वीकेंड बिताने की कैसे सूझी? तुम खुश हो? नेहा ने हाँ में सिर हिलाया। हाँ, आना ज़रूरी था। दरअसल मैं तुमसे कुछ कह कहने आया हूँ। केशव गंभीर हुआ तो नेहा की आंखों में असुरक्षा लौटने लगी। I love you. तभी केशव ने बड़े प्यार से नेहा का चेहरा हाथों में लिया और बोला, आज से नहीं, जिस दिन तुम्हें पहली बार देखा तब से। तब कह नहीं पाया। केशव सालों का हाले दिल सुनाता रहा और नेहा मुग्ध सी सुनती रही। लेकिन जब दूसरी बार मुझे मौका मिला तो यकीन मानो मैंने सिर्फ और सिर्फ प्यार करने का के कारण तुमसे शादी की के लिए कहा। पर शादी के बाद भी मैंने तुम्हें I love you नहीं बोला, ये मेरी गलती थी। अब नेहा फूट फूट कर रोने लगी। सच, मैं यही सुनना चाहती थी कि तुमने मुझसे शादी सहानुभूति नहीं प्यार के कारण की है। उसने अपने जख्म खोलने शुरू किए। मैं वो शादी नहीं करना चाहती थी, पर मेरी मर्जी की कोई कीमत नहीं थी। फिर जब उसने मुझे छोड़ा तो सारे ज़माने ने मुझे ही दोष दिया, कहा कि मैं इस काबिल ही नहीं थी कि पति को बांध कर रख पाती। जब तुमने मुझसे शादी करने की इच्छा जताई तो सबने यही कहा था कि इसके आगे नेहा की हिचकियाँ बंध गई। केशव ने उसे बाहों में कस लिया और खूब प्यार करने के बाद बोला, तुमसे प्यार किया है मैंने, धीरे धीरे पनपने वाला सच्चा प्यार। और प्यार तो खुद में ही बंधन है, उसे बांधने की ज़रूरत नहीं है। केशव तुम्हारे रूप से नहीं, तुम्हारे मन से भी प्यार हुआ है मुझे। पर शादी के बाद मेरी नेहा मुझे मिली ही नहीं। मुझे मेरी पहले वाली नेहा वापस दे दो, बहुत तड़पता हूँ उसके लिए। यकीन मानो मैं ज़िंदगी भर। इसके बाद केशव की हिचकियाँ बंध गई। आज हमारे मन मिले हैं और भ्रम मिटे हैं। पहली बार प्यार का इजहार मिला है मुझे। मैं अपनी गलती समझ गई हूँ, अब कभी तुम पर शक नहीं करूँगी।